नमस्कार साथियों, तो आज है 29 सितंबर 2024। दोस्तों जैसे कि लास्ट वीडियो में हम लोग चर्चा किए थे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट सेक्टर्स एंड शेयर्स के बारे में जिसमें कल गिरावट हो सकता है फॉर सम रीजन। अभी इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट स्टॉक्स एंड सेक्टर्स के बारे में कल दोस्तों बहुत बढ़िया रैली हो सकता है फॉर सम रीजन। तो आपको सिर्फ इतना करना है, कल जैसे ही बाजार ओपन होगा ना, शार्प नौ बज के पंद्रह मिनट पे रडार पे ऐड करके रख दीजिए ये सारी कंपनी, हो सके तो अभी से ही ऐड करके रख दीजिएगा, ठीक है। आइए अब एक एक करके कंपनी यानी शेयर्स का नाम और इसके पीछे क्या वजह है आपके साथ मैं शेयर करता हूं। सबसे पहला जो शेयर दोस्तों IDFC first bank limited, उसके साथ साथ IDFC limited, already ये दोनों के भीतर मर्जर का अपडेट आ चुका है। लास्ट डे यानी सैटरडे जब बाजार कंप्लीटली क्लोज था तो मोस्ट प्रॉब्ली शेयर में एक अच्छा इनफ्लो आपको आगे दिखाई दे सकता है। इसका देखिए प्राइम एग्जाम्पल आप HDFC bank को ले सकते हो। 2022 में हमने देखा था HDFC और HDFC banks के भीतर जब मर्जर हुआ था ना, ये दोनों ही कंपनी की शेयर में बहुत अच्छा मूवमेंट आपको देखने को मिला था। और IDFC first bank, यार IDFC की बात करें, देखिए शेयर में थोड़ा-थोड़ा इनफ्लो ऑलरेडी शुरू हो चुका है। ऑलरेडी हमने देखा 25 तारीख को NCLT द्वारा अप्रूवल मिल गया था, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने भी एकदम कंफर्म कर दिया कि डेट वगैरह। तो ऑलरेडी मैं इसके ऊपर लास्ट डे वीडियो पोस्ट कर चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ एक बार विजिट करके चैनल पे चेकआउट करना, ठीक है। तो ये दो इंपॉर्टेंट शेयर कल बाजार ओपन होने के साथ साथ नजर रखिए। दूसरे इंपॉर्टेंट शेयर दोस्तों RailTel corporation of India limited. एक तो देखिए मतलब दो दिन पे दो बड़े ऑर्डर मिला, एक तो 155 करोड़ का ऑर्डर मिला, ऑलरेडी मैं शेयर कर चुका हूं। एक और शानदार दोस्तों ऑर्डर मिला, ये देखिए 134 करोड़ की, 134 करोड़, ये सैटरडे का अपडेट है, ये देखिए 28 तारीख का अपडेट है, ठीक है, यस्टरडे। तो जिस वजह से मोस्ट प्रॉब्ली कल रेलटेल की शेयर में भी एक अच्छा ओपनिंग हो सकता है फ्राइडे की तरह। अब देखिए ऊपर जाएगा नीचे जाएगा वो अलग बात है, बट एक अच्छा ओपनिंग दे सकता है। जैसे कि आप देखिए फ्राइडे के दिन भी, क्योंकि 155 करोड़ की एक ऑर्डर मिला था थर्सडे रात को जो न्यूज़ आया था ना, है ना, तो जिस वजह से शेयर में एक अच्छा, अ, रैली हो सकता है most probably. Okay, next Hindustan Aeronautics limited, एक नहीं बल्कि मल्टीपल न्यूज़ ऑलरेडी मैं लास्ट दो दिन से कवर कर चुका हूँ एच एल के ऊपर। तो ऑलरेडी हमने देखा कि शेयर में एक अच्छा गेनिंग देखने को मिला। और दिक्कत ये हो रहा है कि देखिए साढ़े चार हज़ार पे ना शेयर को बार बार रिजेक्शन मिल रहा है। एक बार ये लेवल अगर सक्सेसफुली ब्रेक कर ली उसके बाद पाँच हज़ार आराम से शेयर दोस्तों फुल रिकवर कर देगा। इवन शेयर छः हज़ार सात हज़ार भी ब्रेक कर सकते हैं, क्योंकि देखिए कंपनी एक ऐसे कंपनी है ना जो कि मतलब बड़े बड़े प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं। और आज की डेट में यहाँ पे एंट्री बैरियर्स ह्यूज है, ह्यूज, मतलब यहाँ पे एंट्री लेना मतलब बहुत मुश्किल काम है। अब देखिए ना टाटा अदानी सब कोशिश कर रहे हैं, बट यहाँ पे एंट्री लेना उतना मतलब, अ, आसान भी नहीं है, एंट्री बैरियर्स बहुत मुश्किल है। तो जिस वजह से बहुत सारे प्रोडक्ट में इसका मोनोपोली भी है। ओके, नेक्स्ट देखिए मझगांव डॉक, कल रात की न्यूज़ है, जो लोग देखा तो उनको तो याद होगा कि अभी इंडोनेशियन गवर्नमेंट सबमरीन परचेज करना चाह रहा है भारत से, और भारतीय कंपनी में एक ही कंपनी है जिसके पास सबमरीन बनाने की टेक्नोलॉजी वो है, वो मझगांव डॉक, ठीक है। तो जिस वजह से मोस्ट प्रॉब्ली मझगांव डॉक के अंदर भी एक अच्छा रैली हो सकता है, पॉसिबिलिटी है, और कभी भी बड़े न्यूज़ आएगा मैं आपको शेयर कर दूंगा। ओके, नेक्स्ट देखिए मैं आपको एक, अ, डेटा शेयर करना चाहता हूँ, उसके बाद हम शेयर पे चलेंगे। ये देखिए India's textile road map 350 billion dollar, साढ़े तीन सौ billion dollar industry and 4.526 crore job by 2030। अब देखिए सरकार ना टेक्सटाइल सेक्टर को थोड़ा सा सपोर्ट करने की कोशिश कर रहा है, जो कि लास्ट दो साल पे एकदम बोल सकते हो कि एकदम पॉज मोड में पहुंच गया था, एकदम पॉज हो गया था, जिसके आप देख सकते हो कि trident की भी परफॉर्मेंस काफ़ी गिर गया था, शेयर प्राइस भी ऑलमोस्ट आधे से भी कम हो चुका है। तो जिसके चलते, क्योंकि ये कल का न्यूज़ है, ये देखिए, ये देखिए, अच्छा 27 तारीख रात का न्यूज़ है, ठीक है। तो जिसके चलते मोस्ट प्रॉब्ली टेक्सटाइल सेक्टर में एक अच्छा गेनिंग आपको दिखाई दे सकता है, चाहे आप बात करें trident लिमिटेड या वेलस्पन लिविन हो गया, ये सारे टेक्सटाइल इंडस्ट्री की कंपनी है, ठीक है, इसको नज़र रखिए। ओके, नेक्स्ट बात करेंगे एक और बढ़िया company Bharat electronics limited BEL. अब देखिए बेल नज़र रखने के पीछे एक नहीं बल्कि दो बड़े कारण हैं। सबसे पहला कारण तो ये है कि देखिए निफ्टी फिफ्टी का हिस्सा लास्ट डे बन चुका है फ्राइडे के दिन, बट उसमें एक्चुअल में कोई बहुत बड़ा इनफ्लो लास्ट डे देखने को नहीं मिला। बट अगर आप डिलीवरी रेट चेक करेंगे ना, ऑलमोस्ट 70% की डिलीवरी था, मतलब बाजार क्लोज होने के समय बहुत सारे इन्वेस्टमेंट हुआ था, जिसका इम्पैक्ट आपको कल देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ देखिए ऑब्वियसली जो दूसरे कंपनी था ट्रेंट लिमिटेड, इसके ऊपर भी आप देख सकते हो, देखिए इन्फ्लो होना चाहिए था, जबकि शेयर में थोड़ा करेक्शन हुआ था, ठीक है। तो ये दोनों शेयर तक नज़र होना चाहिए। बेल खास करके इस वजह से क्योंकि ये न्यूज़ एक्चुअली आउट हुआ था फ्राइडे बाजार क्लोज होने के बाद। आप चाहे तो खुद भी एक बार B S E N S E की जो ऑफिशियल वेबसाइट है ना, वहाँ पे बेल लिख के सर्च करके चेकआउट करना कब का न्यूज़ है, ठीक है। बेल और इसराइल एरोस्पेस, और आप देखिए आज की डेट में इसराइल कितना चर्चे में है चारों तरफ पूरे दुनिया पे। Israel aerospace receive joint venture, ये दोनों जॉइंट वेंचर कंपनी ग्रुप में काम करेगा। Approval from ministry of corporate affairs, मतलब जो भारत सरकार की एक डिपार्टमेंट है मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स, उनके द्वारा अप्रूवल दे दिया गया। तो इससे बड़ा खबर क्या हो सकता है? एक तो निफ्टी फिफ्टी का हिस्सा बन चुका है, ऊपर से ये न्यूज़। तो मोस्ट प्रॉब्ली दोस्तों कल बेल के बेल में एक दिक्कत क्या हो रहा है कि बेल ना ऊपर की तरफ लास्ट कुछ टाइम से 295 से लेके 300 के आसपास बार बार रिजेक्शन मिल रहा है। जैसे कि एच एल भी हमने देखा साढ़े चार हज़ार के आसपास रिजेक्ट हो रहा है, बेल भी लगभग इसी लेवल के आसपास, दोनों ही अच्छी कंपनी है, तो इसके ऊपर भी थोड़ा नजर रखिए। ओके, नेक्स्ट दोस्तों बात करेंगे IRCTC। IRCTC को नज़र रखने के पीछे बहुत सारे वजह हैं। एक तो देखिए लास्ट डे शेयर एक बहुत अच्छा गेनिंग के साथ क्लोजिंग दिया, लास्ट डे इवेंट कारोबार भी काफ़ी अच्छा था। अब सरकार ने दोस्तों, क्योंकि अभी फेस्टिवल सीजन है, फेस्टिवल सीजन देखिए जन्माष्टमी गणेश चतुर्थी के साथ ऑलरेडी शुरुआत हो चुका है, हम लोग फेस्टिवल सीजन में एंट्री ले चुके हैं। आगे देखिए दुर्गा पूजा, दिवाली, बीच में ईद, क्रिसमस और भी बहुत सारे इवेंट है।
अनगिनत, ठीक है। तो रेलवेज की जो क्वांटिटी है ना वो इंक्रीज करने का प्लान कर लिया। अब जैसे जैसे रेलवेज की नेटवर्क बढ़ेगा या रेलवेज की क्वांटिटी बढ़ेगा, फ़ायदा किसको मिलेगा? IRCTC को मिलेगा, है ना, क्योंकि इसका जो मेन बिजनेस क्या है, केटरिंग की बिजनेस और टिकटिंग की बिजनेस। तो जिसके चलते IRCTC की एक्चुअली शेयर हमने ये भी देखा कि फेस्टिवल सीजन में काफ़ी चल जाता है शेयर, बहुत अच्छा गेनिंग होता है, तो इसके ऊपर नजर रखिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों BSE लिमिटेड। अब देखिए ये फ्राइडे बाजार क्लोज होने के बाद का अपडेट है, अगर नीचे मिल गया तो मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। एक मिनट रुक जाइए। हाँ ये देखिए यहाँ पे थोड़ा सा छोटा सा हाईलाइट किया है, पूरा हाईलाइट नहीं है, मैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए news, BSE and NSE transaction fees. तो आप लोगों को तो मालूम होगा कि आप अगर कोई शेयर को परचेस करते हो या कोई ट्रेड लेते हो, पुट हो सकता है, कॉल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, एफ एन हो सकता है, डेरिवेटिव्स हो सकता है। तो BSE यानी जो स्टॉक एक्सचेंज है उसके खाते में एक चार्ज जाता है, वो चार्ज दोस्तों कुछ परसेंटेज इंक्रीज होगा और वो जी इंक्रीज होगा ना वो फर्स्ट अक्टूबर से लागू हो जाएगा, ठीक है। अब NSE खैर वो तो अनलिस्टेड कंपनी है, बट BSE की शेयर में एक अच्छा गेनिंग होगा। क्यों? क्योंकि मार्जिन दोस्तों इंक्रीज हो जाएगा, मार्जिन और ज़्यादा ब्रॉड हो जाएगा, ठीक है। तो BSE को नजर रखिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखिए NHPC। NHPC को एक्चुअली न्यूज़ आया जो कि ऑलरेडी मैं लास्ट डे इंडिविजुअल वीडियो के थ्रू शेयर भी कर चुका हूँ। ये देखिए एक्चुअली काफ़ी रात का अपडेट है। एक्चुअली जो आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश की एक आ, सरकारी संस्था है, उनके साथ NHPC का एक टाई अप हुआ, बोल सकते हो एग्रीमेंट हुआ, या जॉइंट वेंचर के रूप में काम करेगा अब renewable energy project in state, वो स्टेट में काम करने के लिए, ठीक है। तो जिसके चलते NHPC की शेयर के ऊपर भी नजर रखी, इसमें भी लास्ट डे काफ़ी बढ़िया इन्फ्लो हमें देखने को मिला, क्योंकि ये निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में आ चुका है। तो मतलब इन फ्यूचर में ये भी हो सकता है NHPC आपको निफ्टी फिफ्टी में देखने को मिले। ये एक्चुअली निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में आ चुका है, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी, ठीक है। तो इसको भी नजर रखिए, इसमें भी एक अच्छा इन्फ्लो आपको आगे दिखाई दे सकता है। ओके नेक्स्ट दोस्तों बात करेंगे इंपॉर्टेंट शेयर टाटा मोटर्स के ऊपर। और उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। एक और छोटा सा रिक्वेस्ट दोस्तों आप सभी को करूंगा, आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो आएगा ना, जिसमें हम नेक्स्ट डे मार्केट प्रेडिक्शन, मतलब बाजार कहाँ पे ओपन होगा, किस तरह मूव कर सकता है, रेजिस्टेंस सपोर्ट, इवन आज पूरे दिन की लेटेस्ट अपडेट कवर करेंगे, देखना मत भूलिएगा। मोस्ट प्रॉब्ली वही दस चालीस के भीतर ही मैं अपलोड करने की कोशिश करूंगा इसी चैनल के ऊपर, ठीक है। अच्छा टाटा मोटर्स के ऊपर एक्चुअली दो तीन बड़े बड़े अपडेट आया, ठीक है, टाटा मोटर्स के ऊपर, तो इसको वो नजर रखिए। मैं आपको एक बार थोड़ा दिखाने की कोशिश करूँ, अगर मिल गया तो बहुत बढ़िया, नहीं मिला तो नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगी। ये देखिए छत्तीस मिनट पहले का न्यूज़ है, ठीक है। एक और इससे भी अच्छा न्यूज़ है, मैं आपको थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करूँ, अगर नीचे मिल गया तो बहुत बढ़िया। ये देखिए टाटा मोटर्स इन्वेस्ट 9000 करोड़ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट इन तमिलनाडु के अंदर, ठीक है। और भी टोटल तीन न्यूज़ था, तो टाटा मोटर्स को और भी नजर रखिए, मोस्ट प्रॉब्ली शेयर में एक अच्छा ब्रेकआउट हो सकता है। हज़ार का लेवल अगर ब्रेक कर लिया ना, शेयर धर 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 ऊपर की तरफ बढ़ेगा।
एनीवे नेक्स्ट दोस्तों, आर, अरे भाई <laughs> आर ई सी लिमिटेड के ऊपर एकदम एकदम गर्मा गर्म न्यूज़। आर ई सी लिमिटेड क्या बोलोगे? लास्ट डे भी देखिए R E C, P F C दोनों ही शेयर के अंदर एक अच्छा मूवमेंट हुआ था। पी एफ सी भी ढाई परसेंट ऊपर आके क्लोजिंग दिया था, आर ई सी भी। अच्छा न्यूज़ मैं आपको फटाफट दिखा देता हूँ। अच्छा यहाँ पे एक्चुअली नीचे मिल गया तो बढ़िया। ये देखिए, ये देखिए बाईस घंटा पहले का अपडेट है, पाँच सौ मिलियन डॉलर इंक्रीज करेगा वाया ग्रीन बॉन्ड, ठीक है, सपोर्ट रिन्यूएबल एनर्जी। आज के डेट में ह्यूज डिमांड है, जो चीज़ मैं आपको बार बार कहता हूँ कि देखिए रिन्यूएबल सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है ना जहाँ पे ह्यूज डिमांड है, ना केवल भारत में, भारत के बाहर भी बहुत डिमांड है, ठीक है, थोड़ा बहुत स्टडी करने से आपको मालूम पड़ जाएगा। एनीवे नेक्स्ट है दोस्तों Larsen and Toubro. Larsen and Toubro के ऊपर बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट आया, मिल गया तो बढ़िया, नहीं मिला तो नेक्स्ट वीडियो में कवर कर देंगे। हम्म, यहाँ पे कुछ है नहीं, ये वाला न्यूज़ नहीं, एक्चुअली एक बड़ा इन्वेस्टमेंट करेगा, ठीक है, तो लार्सन एंड टुब्रो के ऊपर भी नजर रखिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कल्याण ज्वेलर्स लगातार चार पाँच दिन से डिक्लाइन। अभी देखिए फेस्टिवल सीजन चल रहा है तो ज्वेलरी सेक्टर के ऊपर नजर रखिए, खास करके कल्याण ज्वेलर्स हो गया, सेनको गोल्ड हो गया, टाइटन हो गया जो कि लार्जेस्ट लिस्टेड कंपनी में टाइटन हो गया, पीसी ज्वेलर्स हो गया, बहुत शानदार एक सेक्टर है जो कि फेस्टिवल सीजन में काफ़ी चल जाता है, इसको नज़र रखिए। उसके बाद देखिए मैं आपको शेयर करना चाहूँगा एक डेटा, जैसे कि ब्रेंट क्रूड। लास्ट वीडियो में भी आपको मैं कहा था कि देखिए ब्रेंट क्रूड की प्राइस, क्योंकि देखिए अभी मिडिल ईस्ट में ना टेंशन काफ़ी बढ़ चुका है, खास करके हिजबुल्लाह की लीडर को मार दिया इसराइल एयर स्ट्राइक के थ्रू लास्ट डे। आज हमने देखा हिजबुल्लाह की एक सीनियर कमांडर, उनका भी डेथ हो चुका है, तो ऑयल प्राइस काफ़ी एलिवेट हो सकता है, काफ़ी इंक्लाइन हो सकता है, ठीक है। तो अगर ऑयल प्राइस बढ़ गया ना, फ़ायदा किसको मिलेगा आप बताइए? ऑयल रिफाइनरी सेक्टर को। ऑयल रिफाइनरी सेक्टर जैसे कि एच पी सी एल हो गया, ओ एन जी सी हो गया, या इंडियन ऑयल हो गया, बी पी सी एल हो गया, इवन रिलायंस भी हो गया, ठीक है। तो ये सारे सेक्टर्स में एक अच्छा मूवमेंट आ सकता है। बाकी दोस्तों और कोई आपको जानकारी पाना है, पूछना है मेरे से, कमेंट करके बताइए, और आगे भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो हम अपलोड करेंगे। अच्छा लास्ट वीडियो आप लोगों ने देखा या नहीं देखा? अगर आपने नहीं देखा रिक्वेस्ट करूँगा वो चेक करके जरूर आना चैनल पे विजिट करके, बिकॉज लास्ट वीडियो में हम लोग कवर किए थे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट सेक्टर्स एंड शेयर जिसमें कल गिरावट हो सकता है फॉर सम रीजन, देख के आइए प्लीज़, ठीक है। बाकी इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।